नमस्कार, आशीष मित्तल Aarsun Woods से। दोस्तों, मैंने आपको बहुत सारे मंदिर अपनी ऑलमोस्ट 480 वीडियोस यूट्यूब पर हैं, उसमें काफ़ी सारे ओरिजिनल डिज़ाइंस दिखाए हैं। इस तरह का डिज़ाइन मैंने आपको पहले भी दिखाया है। ये मंदिर हम तीन फीट, साढ़े तीन फीट, चार फीट, पाँच फीट बहुत सारे साइज में बना चुके हैं, लेकिन आज मैं कुछ आपको डिफरेंट दिखाने जा रहा हूं मंदिर में ही। So today I am showing you something different for a mandir concept. When we talk about a temple, a home temple, the basic thing is your requirement. आपकी जरूरत, आपके पास जो जगह है, space, and the design part. So that involves a few things. Let me explain that here now. मंदिर में जो पहली, सबसे पहली रिक्वायरमेंट होती है वो ये है कि आप बैठ के पूजा कर रहे हैं या आप खड़े होकर पूजा करते हैं। You are sitting और you are standing while praying. When we are standing and praying, this is an ideal height, though it should be above the knee, knee roll. आपके घुटने से ऊपर डाइटीज होने चाहिए किसी भी परिस्थिति में। दूसरा, अगर आप इस तरह की कुछ हाइट देखते हैं तो ये काफी सही हाइट है मंदिर के लिए, खड़े होकर पूजा करने के लिए। उसके अलावा है size, left to right, front to back, और तीसरी चीज है ऊपर की डोम। आपको डोम चाहिए या नहीं चाहिए। गर्भगृह की हाइट उस हिसाब से बनती है जितनी बड़ी आपका फोटो, मूर्ति या फिर जो भी आपके पास डाइटीज हैं उनकी साइज कितनी बड़ी है, उसके अकॉर्डिंग हम अंदर गर्भगृह भी डिजाइन करते हैं। उसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है proportion. The proportion is another important thing because if we are making too big and too less height और too narrow and too tall, बहुत छोटा है और बहुत ऊंचा है, हर केस में मंदिर अजीब हो जाता है। तो प्रोपोर्शन हमें देखना होता है। मेरी पिछली मंदिर की वीडियो में पंडित जी हमारे साथ थे, उन्होंने काफी अच्छी टिप्स दी थी। आप देखना चाहें तो उस मंदिर का वीडियो लिंक इसमें है। उसमें उन्होंने बताया था कि मंदिर का शुद्धिकरण कैसे करें, मंदिर को स्थापित कैसे करें, मूर्ति के बीच में कितना डिस्टेंस होना चाहिए, मूर्ति फेसिंग नहीं होनी चाहिए। बहुत सारे अच्छे पॉइंट्स उन्होंने डिस्कस किए थे, आप चाहें तो वीडियो में देख सकते हैं। अभी हम बात करेंगे मंदिर के डिजाइन की। बहुत बार हमारे पास ऐसा होता है कि हमारे पास प्लेटफॉर्म ऑलरेडी बना हुआ है। So if you have a platform already done at your place, that could be marble or granite or a wooden platform that is already there. In that case, you require only the top part like this. तो आपको सिर्फ ऊपर का टॉप पार्ट चाहिए, जैसे कि ये रखा हुआ है। ये यूनिट जा रही है देहरादून और फुली कस्टमाइज्ड है क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। जो साइज, जो डिजाइन, जिस तरह उन्होंने चाहा उस तरह से ये बनाया गया है।
मंदिर बनाने में हम पूरी तरह कस्टमाइजेशन करते हैं, लेकिन ज़्यादातर बड़े मंदिर में, बहुत छोटे मंदिर हम कस्टमाइज नहीं करते, क्योंकि मंदिर का स्पेस सबका अलग होता है, रिक्वायरमेंट अलग होती है, पसंद अलग होती है, कलर्स की, डिजाइन्स की, साइजेस की, और कुछ एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट होती है, जैसे स्टेप्स, और इसमें है एक Krishna Jhula भी। अब इस मंदिर के साइज की बात करें, ये है 5 feet out and out 60 inches, height is 54 inches and front to back this is 30 inches, two and half feet, ढाई फीट, पांच फीट, साढ़े चार फीट टोटल हाइट। अभी एक प्लेटफॉर्म पर रखा है जो 30 इंचेस ऊंचा है, तो 30 इंचेस ये मिलाकर टोटल हाइट आपकी 7 फीट यूनिट की हो जाती है। इसमें डोम्स नहीं है, शिखर नहीं है। शिखर होने के बाद इसकी हाइट लगभग आठ सवा आठ फीट तक चली जाएगी, अगर आप शिखर भी पसंद करते हैं तो। ओवरऑल डिजाइन की बात करें, इसमें है दो हाथी, फिर डबल पिलर दोनों साइड पर, ऊपर बहुत खूबसूरत काम है मोर का, फ्रंट टॉप पर भी, ताज पर भी, साइड में भी दो, दो मोर हैं। मंदिर साइड से क्लोज्ड है, साइड में इसके बहुत ही खूबसूरत जाली है दोनों साइड पे, जो अंदर और बाहर दोनों तरफ से कार्व्ड है। तो ये मोर जैसा बाहर दिख रहा है, वैसे सेम अंदर से भी नजर आएगा। बैक की बात करें तो बैक पर, बैक में हमारे पास ओम का सिंबल है सेंटर में, और साइड में बहुत ही खूबसूरत कार्व्ड जाली फूल और पत्तों के डिजाइन में। डबल पिलर फ्रंट पर, डबल पिलर बैक पर, और ओवरऑल हाइट हमारे पास अंदर अंदर इसमें 38 इंचेस क्लियर हाइट है टोटल, सीलिंग से बेस तक। साथ में इसमें है Krishna Jhula. ये Krishna Jhula ज्यादातर जन्माष्टमी पर इस्तेमाल होता है, तो जैसे अगर आपको इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है तो ये Removeable है, आप इसे निकाल सकते हैं और रख सकते हैं। अब मान लीजिए जन्माष्टमी पे आपने झूला लगाना है, आपने लगा लिया। अगर जन्माष्टमी पर आपको इस्तेमाल नहीं करना है, रेगुलर भी, रेगुलर भी आप इस्तेमाल करना चाहें तो एज अ चौकी ये आपके लिए बहुत अच्छा है। लड्डू गोपाल के लिए आप चौकी बना सकते हैं और जन्माष्टमी पे आप ये चेन के साथ लटका सकते हैं। ये ब्रास चेन के साथ हम ये प्रोवाइड करते हैं। अब अंदर है इसमें तीन स्टेप्स, ये तीन पार्ट्स में है। स्टेप का कॉन्सेप्ट, अ, हर, अ, मूर्ति के हिसाब से अलग होता है, तो जिस तरह भी आपको लेंथ, विड्थ, हाइट चाहिए वो बनाई जा सकती है। दूसरी चीज इस मंदिर में है कि इसका बेस नहीं है, ये इस डाइनिंग का बेस है, इस मंदिर का बेस नहीं है। मंदिर यहां से इसके ऊपर मंदिर है, तो बीच में से ये ओपन है।
अगर आपके पास जो आपका बेस तैयार है उसका टॉप मार्बल का या ग्रेनाइट का है और बहुत ही खूबसूरत उसका उसका लुक है, तो उस केस में उसको कवर करने की जगह हम इस तरह से ओपन डिजाइन बना सकते हैं। So if you have your base that is already there, has got a granite or marble top on it, and it's looking quite beautiful, you don't want to cover that, something like this, an open base can be created. But the base, if the base is a normal base, a wooden base, and you don't want to use that or that should not be visible, in that case we can provide you complete closed unit from here also. तो अगर आप उस बेस को यूज नहीं करना चाहते, वो बेस नहीं दिखाना चाहते, तो इस बेस को भी हम कवर कर सकते हैं कंप्लीटली, और ये आपको ओपन नहीं कवर्ड मिलेगा इसी कलर में जैसा कि इसमें है। ये बहुत पसंद किया जाता है कॉन्सेप्ट अगर आपके पास ऑलरेडी बेस बना हुआ है। अगर बेस नहीं है तो हमारे पास फुल मंदिर के बहुत डिजाइन है। हमारी वेबसाइट है Aarsun Woods डॉट कॉम, मंदिर का सेक्शन है, उसमें सौ से ऊपर डिजाइन है, अलग अलग साइज में, कलर में, वैरायटी, बहुत बड़ी वैरायटी है मंदिर की हमारे पास, और बहुत ज़्यादा मंदिर हम अलग अलग डिजाइन के अब बना रहे हैं। ये देहरादून जा रहा है, अगर आपको इंडिया में कहीं भी चाहिए तो हम आपके यहाँ डिलीवर कर सकते हैं। Out of India we are delivering to most of the places and we have already delivered. You can visit our website, there is a testimonial section, you can see how much stuff we have delivered across the globe. इतनी सारी फोटोज, क्लाइंट्स का अप्रिसिएशन, उनके ब्लेसिंग्स हमारे टेस्टिमोनियल्स में और गूगल फीडबैक में आप देख सकते हैं। साइज की बात करें या डिजाइन की बात करें, कुछ भी मॉडिफिकेशन आपको चाहिए तो हम आपको करके देंगे। आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए और हम आपको उसके अकॉर्डिंग मंदिर बनाकर देंगे। प्राइस आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से होता है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट करेंगे तो हम आपको आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से प्राइस निकाल कर दे देंगे। कलर आपको इसमें लाइट चाहिए तो लाइट हो जाएगा। मैंने पहले गोल्डन मंदिर की भी आपको वीडियो दिखाई है, आप गोल्ड कलर चाहें तो गोल्ड हो जाएगा, और कोई कलर आपको चाहिए तो वो भी हम कर सकते हैं। शेडिंग आपको चाहिए, शेडिंग पार्ट हो सकता है। रिक्वायरमेंट आपकी है, पसंद आपकी है, आपके भगवान का घर है, आपकी पसंद का होना चाहिए। और टेक्निकल और जो ज़रूरी बातें हैं वो आप हमारी वीडियो से समझ सकते हैं। वीडियो नंबर 145 में मैंने काफ़ी एक्सप्लेन किया है। कुछ दिन पहले वीडियो डाली थी पंडित जी के साथ, उसमें भी काफ़ी एक्सप्लेन किया है। कुछ भी आप वास्तु के हिसाब से समझना चाहें, अपने घर के लोकेशन के हिसाब से, या और कुछ पॉइंट आप समझना चाहें, आप हमें कांटेक्ट कीजिए। मोस्ट वेलकम, हम आपको बिल्कुल सलाह जो हो सकती है उचित प्रोवाइड करेंगे। अगर आपको पंडित जी से बात करनी है तो हम उनसे भी आपको अपॉइंटमेंट लेके बात करा सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा काम पसंद आएगा। मंदिर का काम है, हैंड क्राफ्टेड है, पसंद के हिसाब से, रिक्वायरमेंट के हिसाब से बना हुआ है, और हमारी आर्ट, Aarsun की क्वालिटी सब इसमें आप देख सकते हैं। अगर आपको पसंद आए तो कुछ कमेंट्स, कुछ सजेशंस। बहुत बहुत धन्यवाद।